अगर आपको भी बाहर का समोसा कचौड़ी खाना पसंद नहीं है तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही कम समय में और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बन करके रेडी होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस नाश्ते को हम घर के चीज़ों से ही बना करके रेडी करेंगे। नाश्ता बनाने के लिए एक मिक्सिंग बाउल में मैं ले रही हूँ हाफ कप poha. तो देखिए यहाँ जो मैं poha इस्तेमाल कर रही हूँ वो मीडियम थिक poha है। अगर आप ज़्यादा मोटे दाने वाला poha इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर पतले दाने वाले poha इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए poha को हम धो करके साफ़ करेंगे। तो मैं यहाँ मीडियम थिक poha इस्तेमाल कर रही हूँ। तो बस इसे नॉर्मल पानी से एक से दो पानी धो करके साफ़ करें। याद रहे कि poha को आप अच्छे तरीके से रगड़ रगड़ के धोएं, क्योंकि poha जो है बहुत ज़्यादा गंदा होता है। आप मोटे दाने वाले poha इस्तेमाल कर रहे हैं तो poha को हल्का सा गुनगुना पानी से धो करके साफ़ कर लें। poha को धोने के बाद इस तरीके से छन्नी में इसे छान लें ताकि poha का एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दें फूलने के लिए। अब चलिए जब तक poha फूल रहा है तब तक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। इधर मैं ले रही हूँ तीन उबला हुआ आलू। इस नाश्ते को बनाने के लिए जो आप आलू इस्तेमाल कर रहे हैं, आलू को सबसे पहले उबाल के छिलके को हटा लें और आलू को एक घंटे के लिए फ्रीजर में छोड़ दे, यानी कि आलू हमें ठंडा इस्तेमाल करना है। आप इस नाश्ते को बनाने के लिए गर्म आलू का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। आलू को सबसे पहले हम कद्दूकस करेंगे तो महीन वाले ग्रेटर से हम आलू को अच्छे तरीके से कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च एकदम बारीक कट करके, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को आप स्किप कर दें या फिर इसकी क्वांटिटी बहुत ही कम कर दें। अब इसमें डाल देंगे एक बारीक कट किया हुआ प्याज, एक चम्मच डाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। अगर अब इसमें प्याज लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो प्याज लहसुन को स्किप कर दें। आधी छोटी चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला और आधा छोटा चम्मच चाट मसाला। अब इसमें मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स को स्किप कर दें, अपने लिए बना रहे हैं तो अगर चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप यहाँ लाल मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे नमक, यानी कि स्वाद के अनुसार। मसाले हम डाल चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे poha. तो देखिए poha बिल्कुल अच्छे तरीके से फूल चुका है, एकदम खिला खिला है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। तो चलिए poha को सबसे पहले हाथों से इस तरीके से रगड़ते हुए poha को अच्छे तरीके से हम मैश कर लेंगे। poha को आप छन्नी में ही मैश कर लें या फिर दूसरे बर्तन में भी निकाल करके poha को आप अच्छे तरीके से मैश कर सकते हैं। लेकिन poha को डायरेक्ट आलू में डाल करके आप मैश ना करें, क्योंकि poha अच्छे तरीके से आलू के साथ मैश नहीं होता है। नाश्ता एकदम अच्छे तरीके से नहीं बनेगा, नाश्ता तेल में जाते ही बिखर जाएगा। इसीलिए poha को सबसे पहले मैश करके अच्छे तरीके से चिकना कर लें। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और सभी चीज़ों को डालते हुए इन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मैं इस नाश्ते को poha किससे बना रही हूँ। poha जो है बाइंडिंग में हेल्प करता है। अगर आपको लग रहा है कि जो हम डो बना रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गीला हो रहा है तो आप इसमें दो चम्मच मैदा डाल सकते हैं, दो चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं इसमें कुछ भी नहीं डाली हूँ। अगर इसको मिक्स करते समय हाथों में चिपके तो हाथों में आप थोड़ा सा तेल लगा लें और तेल लगाने के बाद इसको अच्छे तरीके से हम चिकना करके डो के फॉर्म में बना लेंगे। और देखिए डो जो है हमारा अच्छे तरीके से बन करके रेडी हो चुका है। अब चलिए नाश्ते को हम शेप देते हैं। नाश्ते को शेप देने के लिए यानी कि आकार देने के लिए हाथों में सबसे पहले थोड़ा सा तेल लगा ले ताकि हाथों में चिपके नहीं।
और इस तरीके से नींबू के आकार का एक बॉल ले लेंगे और इस तरीके से गोल करते हुए इस तरीके से हम टिक्की के शेप में बनाएँगे। अगर आपको टिक्की के शेप में बनाना है तो इस तरीके से बना सकते हैं, नहीं तो मैं इस तरीके से आपको बहुत ही आसानी तरीके से इस नाश्ते को बनाना सिखा रही हूँ। इस नाश्ते को आपको फटाफट बनाना है तो चॉपिंग बोर्ड ले ले या फिर चकला ले ले। उसमें थोड़ा सा आप तेल लगा ले और इस तरीके से हम डो रखेंगे और डो को सबसे पहले थोड़ा सा राउंड शेप कर लेंगे ताकि डो चिकना हो जाए और हथेलियों से रखते हुए इसे हम स्क्वायर शेप में करेंगे। थोड़ा सा इसे इस तरीके से चपटा कर ले। चपटा करने के बाद आप चाहें तो इसे बेलन से भी बेल सकते हैं, लेकिन बेलन से बेलते समय बेलन में सबसे पहले आप तेल लगा लें ताकि डो जो है बेलन में चिपके नहीं। और देखिए हाथों से इस तरीके से प्रॉपर स्क्वायर शेप में हम इसे बना लेंगे और स्क्वायर शेप में बनाने के बाद हम इसके छोटे छोटे से पीसेस काट करके रेडी करेंगे। यानी कि इस नाश्ते को मैं आज स्क्वायर शेप में बना रही हूँ। स्क्वायर शेप में इस नाश्ते को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है, फटाफट से ये नाश्ता बन जाता है। चाकू में आपने देखा कि डो जो है बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। इसका मतलब ये होता है कि डो जो आप बना करके रेडी किए हुए हैं वो अच्छे तरीके से बना है, यानी कि बिल्कुल भी ज़्यादा गीला नहीं बना है। एक एक नाश्ते को उठाएँगे और हाथों से इसे अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे। इस नाश्ते को अगर आप स्क्वायर शेप में बना रहे हैं तो देखा आप बहुत ही ये फटाफट बन करके रेडी हो जाता है। सारे नाश्ते को उठाते हुए अच्छे तरीके से हम सेट कर लेंगे। अब नेक्स्ट प्रोसेस में बढ़ते हैं। अब एक मिक्सिंग बाउल में मैं यहाँ ले रही हूँ वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसे मैदा से बनाएं। मैदे से भी ये नाश्ता बहुत ही अच्छा बन जाता है, लेकिन मेरे पास मैदा नहीं था तो मैं यहाँ कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब एक नाश्ते को उठाएंगे और अच्छे तरीके से कॉर्नफ्लावर में इस तरीके से सूखा ही डिप करेंगे। इस तरीके से सूखे से इसे कोटिंग करने से नाश्ता बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है, ये तेल में जा कर के खुलता नहीं है और इसके अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं जाता है। सारे नाश्ते को इसी तरीके से कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा से आप कोट कर ले। अब देखिए मैदा को मतलब कॉर्नफ्लावर से कोट करने के बाद इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लावर बच गया था, तो अब मैं इसमें दो चम्मच पानी डालूंगी और इस तरीके से इसका स्लरी बना लेंगे। आप फिर से दोबारा एक्स्ट्रा मैदा या कॉर्नफ्लावर बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। दो चम्मच मैदा या दो चम्मच कॉर्नफ्लावर से ही नाश्ता बन जाता है। नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए मैं यहाँ दो फ्रेश ब्रेड को मिक्सर के जार में डाल करके पीस ली हूँ और ब्रेड क्रम्स बना करके रेडी कर ली हूँ। एक नाश्ते को उठाएंगे, कॉर्नफ्लावर के स्लरी में इसे डिप करेंगे और उठाते हुए इस तरीके से ब्रेड क्रम्स में हम इसे डाल देंगे और ब्रेड क्रम्स से हम इसे अच्छे तरीके से कोट कर लेंगे। और सारे नाश्ते को इसी तरीके से हम ब्रेड क्रम्स के साथ कोट करके रेडी कर लिए हुए हैं। अब चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल को आप अच्छे तरीके से गर्म कर लें, यानी कि तेल जो है मीडियम गर्म होना चाहिए और एक एक पीस करते हुए हम तेल में डालेंगे। इसे फ्राई करते समय गैस का फ्लेम भी आप मीडियम रखें, क्योंकि आलू अच्छे तरीके से पक चुका है। बस poha को हमें थोड़ा सा पकाना होता है और नाश्ते को Crispy बनाना होता है। तो नाश्ते को फ्राई करते समय गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें और मीडियम फ्लेम पर ही इस नाश्ते को फ्राई करके आप रेडी करें। देखिए एक बैच जो है अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। एक बैच को फ्राई करने में मुश्किल से मुश्किल आपको तीन से चार मिनट का ही समय लगेगा।
और बस एक बैच जैसे ही फ्राई हो जाएगा, हम सेकंड बैच को भी इसी तरीके से फ्राई करके रेडी कर लेंगे। इस नाश्ते को अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तो कच्चा प्याज इस्तेमाल ना करें। कच्चे प्याज के बजाय आप भुने हुए प्याज का इस्तेमाल करें। और जैसे ही हम इस नाश्ते को पीसेस काटते हैं ना, उसी समय आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर करके स्टोर कर सकते हैं। सारे नाश्ते को मैं इसी तरीके से फ्राई कर ली हूँ। देखिए नाश्ता कितना Crispy और कुरकुरा बन करके रेडी हुआ है। बिल्कुल भी नाश्ता ऑयली नहीं बनता है। मेरे कहने पर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको और आपके बच्चों को, सभी घर वाले को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये नाश्ता। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज की रेसिपी मेरी कैसी।